Hello my dear students, welcome to my channel Alpha Knowledge Box. इस वीडियो में आज हम केंद्रीय विद्यालय के क्लास 3 EVS के पीरियोडिक टेस्ट फर्स्ट के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। आपका पेपर बहुत सिंपल सा होगा, बस आपको उसे अच्छी तरह से ऑब्जर्व करना है और क्वेश्चंस के आंसर देना है। सबसे पहले है ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है observe the pictures and write down name of the animals. यहाँ पर कुछ एनिमल्स दिए हुए हैं, इन्हें अच्छे से आपको ऑब्जर्व करना है और इनके नेम लिखने हैं। पहला एनिमल है पिग, दूसरा है हॉर्स, तीसरा है शीप, चौथा है काऊ, पांचवा है हैन और छठा है डक। इसी तरह से आपको भी एनिमल्स के नेम लिखने हैं। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में क्वेश्चन है you must have seen many animals. आपने ज़रूर बहुत सारे एनिमल्स देखे होंगे। Write name of any two which of them. यहाँ पर आपको टू टाइप्स के एनिमल्स लिखना है। पहला can fly जो उड़ सकते हैं और दूसरा can walk जो चल सकते हैं। इनके दो दो नेम आपको लिखने हैं। सभी तरह की बर्ड्स उड़ सकती हैं, इसलिए आप यहाँ पे बर्ड लिख दीजिए या फिर किसी ख़ास बर्ड का नाम लिख दीजिए, कॉकरोच लिख दीजिए। इसके साथ ही साथ सभी एनिमल्स चल सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर डॉग और कैट लिखा है। आप इसी तरह से किसी दूसरे एनिमल्स का नाम भी लिख सकते हैं। Question number second, who am I? मैं कौन हूँ? I remains awake the whole night and go to sleep in broad day light. मैं रात भर जागता हूँ और सुबह होते ही, दिन की तेज़ रोशनी आते ही मैं सो जाता हूँ। इस पिक्चर से ही आपको इस एनिमल का नाम शो हो रहा होगा। आंसर में आप लिखेंगे आउल। बी क्वेश्चन है slow and steady in my pace, I always win when there is a race. मेरी स्पीड बहुत स्लो और स्थिर है, लेकिन जब भी रेस होती है तो मैं जीत जाता हूँ। कछुआ और खरगोश की आपने स्टोरी सुनी होगी और यहाँ पर ये कछुआ बना ही है, इसलिए आप यहाँ पे आंसर लिखेंगे टर्टॉइस। अगला सेक्शन है identification and classification. Very short answer type question में फर्स्ट क्वेश्चन है make a circle on different words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उनमें जो डिफरेंट है उसमें आपको सर्कल लगाना है। ए में है रिवर, माउंटेन, लेक और पॉन्ड। यहाँ पर माउंटेन हिल है, बाकी सब वाटर बॉडीज़ हैं, इसलिए आप माउंटेन में सर्कल लगाएंगे। बी है कार, बोट, बाइक और ट्रेन। यहाँ पर बोट वाटर ट्रांसपोर्ट है, बाकी के लैंड ट्रांसपोर्ट है, इसलिए आप बोट पर सर्कल लगाएंगे। सेकेंड क्वेश्चन है put circle on the things that you eat often. यहाँ पर उस थिंग्स पर आपको सर्कल लगाना है जो अक्सर आप खाते हैं। वीट, मेज़, ओट्स और रागी। तो सबसे ज़्यादा हम लोग खाते हैं वीट, यानी वीट से बनी हुई रोटी, इसलिए वीट पर आप सर्कल लगाएंगे। Question 3, tick the things which is use to decorate your house. यहाँ पर कुछ चीज़ें दी हुई हैं जिसमें से आप उस थिंग्स को सिलेक्ट करेंगे जिसका यूज़ आप अपने घर को सजाने के लिए करते हैं। पहला है टेबल, दूसरा है रंगोली, तीसरा है बेड और चौथा है टीवी। तो हम अपने घर को डेकोरेट करने के लिए या आप अपने घर को डेकोरेट करने के लिए रंगोली का यूज़ करते हैं, इसलिए इसे आप टिक करेंगे। Question number 4, animals that live only in water. आपको यहाँ पर उस एनिमल को सेलेक्ट करना है जो केवल वाटर में रहता है। पहला है डक, दूसरा है फिश, तीसरा है क्रोकोडाइल एंड फोर्थ है टर्टोइज। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है फिश, क्योंकि यहाँ पर बाकी के एनिमल्स लैंड और वाटर दोनों में रहते हैं। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। Question number 1, which animals make what kind of sound. यहाँ पर एनिमल्स में फ्रॉग और क्रो दिया हुआ है, इसकी आपको साउंड बताना है, यानी वो किस तरह की आवाज़ निकालते हैं। फ्रॉग जो टर टर करता है उसे बोलते हैं क्रॉक और क्रो जो आवाज़ निकालता है उसे काउ एंड क्रा बोलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है name 4 animals that have tails. यहाँ पर 4 ऐसे एनिमल्स के नेम लिखने हैं जिसके टेल होती है यानी पूंछ होती है। तो बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनकी पूंछ होती है। यहाँ पर मैंने लिखा है एलिफेंट, हॉर्स, डॉग, कैट। इसके अलावा दूसरे एनिमल्स के नेम भी आप लिख सकते हैं। Question number 3, write name of 4 insects. 4 insects के नेम लिखे हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है आंट, बी या फिर honey bee, beetles, mosquito. Long answer type questions में है draw a plant and label its parts. आपको एक प्लांट ड्रॉ करना है, उसके पार्ट्स को लेबल करना है, जैसा यहाँ पर मैंने दिखाया है। नीचे वाला पार्ट ये रूट का है, ऊपर का ये पार्ट स्टेम है, यहाँ पर येलो कलर के ये फ्लावर्स हैं, ये फ्रूट्स हैं और इसके अलावा ये सारी ग्रीन कलर की लीव्स हैं। अगला सेक्शन है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स। इसमें very short answer type question में फर्स्ट क्वेश्चन है टिक the correct answer. यहाँ पर MCQs type के क्वेश्चंस हैं, इनमें से जो ऑप्शंस करेक्ट है उसे आपको टिक करना है। इसमें एक क्वेश्चन है baby of 1 month can drink milk, drink tea, eat Maggi. यानी 1 मंथ का बेबी जो होता है वो मैगी खा सकता है, चाय पी सकता है या फिर दूध। तो इसका करेक्ट आंसर होगा first drink milk. B question है which one is animal product. नीचे कुछ प्रोडक्ट्स दिए हुए हैं, उनमें से आपको उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना है जो कि एनिमल से मिलता है। पहला है एप्पल, दूसरा मिल्क, तीसरा पल्सेस और चौथा है टोमेटो। तो यहाँ पर मिल्क आपको एनिमल से मिलता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर है second milk. Question number C, plant that need less water. किस प्लांट को सबसे कम वाटर की आवश्यकता पड़ती है? कैक्टस को, राइस को, शुगर कैन को या फिर मिंट को। इसका आंसर है कैक्टस, क्योंकि ये एक डेजर्ट प्लांट है। Question number D, part of plants which stores seed are seeds. Plant का कौन सा पार्ट सीड्स को स्टोर करने का काम करता है? रूट, लीफ, फ्लावर्स या फिर फ्रूट। तो फ्रूट के अंदर सीड्स बनते हैं यानी सीड्स को स्टोर करने का काम फ्रूट्स करता है, इसलिए करेक्ट आंसर है फोर्थ फ्रूट। ई क्वेश्चन है part of plant which remains underground. Plant का कौन सा पार्ट अंडरग्राउंड यानी मिट्टी के अंदर होता है? रूट, लीफ, फ्लावर या फिर स्टेम। तो रूट हमेशा मिट्टी के अंदर होती है, इसलिए करेक्ट आंसर है first root. Question number F, how many forms water shows. Water कितने फॉर्म को शो करता है? 1, 4, 3 या फिर 7। इसका करेक्ट आंसर है 3, क्योंकि ये 3 फॉर्म्स को शो करता है, gas, liquid and solid. Short answer type question में है मैच the following. इसमें फर्स्ट है one who can not hear, यानी जो सुन नहीं सकता उसे बोलते हैं deaf. One who can not speak, जो बोल नहीं सकता उसे बोलते हैं dumb. One who can not see, जो देख नहीं सकता उसे बोलते हैं ब्लाइंड। और one who can not walk, जो चल नहीं सकता उसे बोलते हैं lame. Short answer type question में है second question, colour the containers which you use for storing water. इसमें से उस कंटेनर को आपको कलर करना है जिसका यूज़ आप वाटर को स्टोर करने के लिए कर सकते हैं। ये है बकेट, ये है दूसरा कोई पॉट जिसमें आप वाटर को नहीं रख सकते, ये है कप जिसका यूज़ आप कॉफ़ी या फिर टी को पीने के लिए करते हैं, और ये है पिचर। इसमें से बकेट और पिचर का यूज़ आप वाटर को स्टोर करने के लिए करेंगे, इसलिए आप इन्हें कलर करेंगे। बकेट को आप इस तरह से किसी भी कलर से कलर कर लीजिएगा और पिचर यानी घड़े को आप इस तरह से किसी भी कलर से कलर कर लीजिएगा। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन है match each part of house with its purpose. यहाँ पर पार्ट्स ऑफ हाउस दिया हुआ है, यहाँ पर उसका पर्पस दिया है, यानी हाउस के डिफरेंट पार्ट्स का यूज़ हम कहाँ करते हैं, इसे आपको मैच करना है। फर्स्ट है ड्राइंग रूम, सेकंड है बेड, थर्ड है स्टोर रूम, फोर्थ है किचन और फिफ्थ है बाथरूम। ड्राइंग रूम का यूज़ हम जब कोई गेस्ट आता है तो उसके लिए करते हैं, उसे बिठाने के लिए या उसका welcome करने के लिए, इसलिए आप इसे मैच करेंगे फॉर वेलकमिंग गेस्ट। सेकंड है बेडरूम। बेडरूम का यूज़ हम सोने के लिए या बैठ कर के बातचीत करने के लिए करते हैं, इसलिए इसे आप मैच करेंगे फॉर स्लीपिंग एंड टॉकिंग। अगला है स्टोर रूम। स्टोर रूम का यूज़ हम अपनी चीज़ों को रखने के लिए करते हैं, इसलिए इसे मैच करेंगे फॉर स्टोरिंग थिंग्स। अगला है किचन। किचन का यूज़ हम खाना बनाने के लिए करते हैं, इसलिए इसे मैच करेंगे फॉर कुकिंग फूड्स। और लास्ट है बाथरूम। बाथरूम का यूज़ हम नहाने के लिए या कपड़े धोने के लिए करते हैं, इसलिए हम इसका यूज़ करेंगे for taking bath and washing. This is the end of video. Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।